नमस्कार साथियों, मैं हूं Shekhar Tripathi. रसराज स्टूडियो के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। गीतों की श्रृंखला में मैं आज वो गीत आप सबके समक्ष रखना चाहता हूं। आप कल्पना कीजिएगा कि जब भगवान श्री राम अयोध्या से निकले थे वनगमन के लिए, उस दौरान अयोध्या वासियों की और रघुकुल की क्या मनोस्थितियां रही होंगी, क्या स्थितियां रही होंगी उनकी, मैं उसे एक गीत के माध्यम से आप सबके बीच रखना चाहता हूँ। आंसुओं की बूंद नयनों में छुपा कर, आंसुओं की बूंद नयनों में छुपा कर, Chal diye Shree Ram हो अविराम अब विश्राम कैसा, आंसुओं की बूंद नयनों में छुपा कर, Chal diye Shree Ram हो अविराम अब विश्राम कैसा, आंसुओं की, आंसुओं की। राम के पार्थक्य से व्याकुल अयोध्या, राज से युवराज की होती विदाई। रीतियां रघुकुल के वचनों की अटल थीं, वनगमन की अनुमति पर लड़खड़ाई। कैकेयी के हर वचन पर मुस्कुरा कर, कैकेयी के हर वचन पर मुस्कुरा कर, कर दिए ओझल सभी परिणाम अब विश्राम कैसा, आंसुओं की, आंसुओं की बूंद नयनों में छुपा कर, Chal diye Shree Ram हो अविराम अब विश्राम कैसा, आंसुओं की। कैकेयी का लोभ से परिपूर्ण निर्णय, हर किसी को शब्द तीखे चुभ रहे हैं। बोल दशरथ के सभी बेशब्द होकर, कंठ में कंटक सरीखे चुभ रहे हैं। राजमहलों के सुखों पर रथ चलाकर, राजमहलों के सुखों पर रथ चलाकर, ठन गया मन में सुखद संग्राम अब विश्राम कैसा, आंसुओं की बूंद नयनों में छुपा कर, Chal diye Shree Ram हो अविराम अब विश्राम कैसा, आंसुओं की, आंसुओं की।
तत्कालीन समय की जो सरकारें थी राम मंदिर निर्माण के समय, उन सरकारों का जो निर्णय आ रहा था वो क्या था, जो उनको करना था, जो उन सरकारों को करना था, उन सरकारों ने नहीं किया। मैं वहाँ से इस बंद को रखता हूँ। न्याय की पद्धति दुबकती फिर रही थी, ना सुनो के कौन कब कितना गिरा था। राम के मंदिर के निर्णय पर स्वयं ही राम का अस्तित्व प्रश्नों से घिरा था। अब अयोध्या में सभी अड़चन हटाकर, अब अयोध्या में सभी अड़चन हटाकर, बन रहा है श्रेष्ठतम श्री धाम। अब विश्राम कैसा, आंसुओं की आंसुओं की बूंद नयनों में छुपा कर। Chal diye Shree Ram हो अविराम, अब विश्राम कैसा, आंसुओं की आंसुओं की।